Hello friends, this is Dr. Neelam Avtar Singh, homeopathy consultant. Last video में हमने DEPRESSION के बारे में, इसके कॉजेज़, इसके सिम्टम्स के बारे में बात की थी और इस video में हम बात करेंगे कुछ केसेस की कि होम्योपैथी में किस तरह से DEPRESSION के केसेस ठीक होते हैं। सो, सबसे पहला जो केस है, this is a very interesting case. Her case में हमने बहुत तरह के सिम्टम्स नोट करने होते हैं। उसका पेशेंट का मेंटल सेटअप, वो क्या करना चाहता है, किस कारण से ये सब कुछ हुआ उसको DEPRESSION, क्योंकि अगर DEPRESSION हुआ है तो उसके पीछे ज़रूर कोई ना कोई मेजर रीज़न रहा होगा, तो वो रीज़न नोट करना है। और आजकल उसका क्या कैसा व्यवहार है, क्या वो सोचता है, घर वालों का कैसा बिहेवियर है, ये सब कुछ वी हैव टू नोट। हमने नोट करके उसका जिस्ट निकालना है, उसका जो मेन थीम है वो निकालना है। हमने हमने सिर्फ सिम्टम्स नोट किए, रूब्रिक्स बनाए, रूब्रिक्स बना के जस्ट कंप्यूटर में नहीं डालने, हमने उसका एक थीम निकालना है कि ये क्यों हुआ और उसने क्या किया इसके दौरान। सो, सबसे पहला केस है, this is a case of DEPRESSION। एक लेडी है 48 इयर्स के, उनके हस्बैंड की डेथ हो गई और वो पहले ही होम्योपैथिक दवाई ले रहे थे, लेकिन उनको बिल्कुल भी किसी दवाई से फ़र्क नहीं पड़ा। तो then she came to me. उनको पहले आर्सेनिक एल्बम और इग्नेशिया एंड नेट्रम म्यूर, जो हमारी बेसिक दवाइयाँ होती हैं DEPRESSION के लिए, वो पहले ले चुके थे। पहले उन्होंने अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाया कि I am wife of so and so officer, he is of colonel rank, अपने बारे में इंट्रोडक्शन दी। फिर उन्होंने अपनी सारी हिस्ट्री बताई कि ये सब कुछ कैसे हुआ। बोले कि डेढ़ साल पहले उनकी हस्बैंड की death all of a sudden, just वो सुबह वॉक करके आए और आके जैसे ही घर में बैठे एकदम हार्ट अटैक हुआ एंड ही डाइड। वो इतने फिट थे और उन्होंने कभी कोई मेडिसिन, हेडेक के लिए भी कभी कोई मेडिसिन नहीं ली थी। और देखते ही देखते just at this age, he was 50 years old, तो मिनटों सेकंडों में मेरे हाथों में वो ख़त्म हो गए। तो ये मेरे से बर्दाश्त नहीं हुआ।
उसके बाद फिर मैंने खुद को अपने आप को संभाला, अपने आप को बहुत अकेला समझा कि मैं, मुझे लगने लगा कि मैं तो बिल्कुल अकेली रह गई हूँ उनके बिना। लेकिन मैंने कभी भी किसी को ये शो नहीं होने दिया कि मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है अंदर से। मैं बच्चों को वैसे ही संभालती थी जैसे पहले संभाला करती थी, लेकिन धीरे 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 मेरी, मुझे नींद आनी बंद हो गई, दवाइयाँ लेनी शुरू कर दी DEPRESSION के लिए, एलोपैथी स्टार्ट की। उसके बाद मुझे भूख कम हो गई, फिर मैंने एंटासिड लेने शुरू किए। मेरे पेट में हमेशा गुड़ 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 सी होती रहती थी, पेट हमेशा ख़राब रहने लगा, गैस बनने लगी और मेरा टेन किलोग्राम्स वेट रिड्यूस हो गया ये एक डेढ़ साल में। और मैंने घर का सारा काम करना छोड़ दिया, किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं होता था। और डॉक्टर साहब प्लीज़ मुझे आप ठीक कर दो, मैं बिल्कुल भी बीमार नहीं रहना चाहती, I want to be all right, मैं ज़िंदगी जीना चाहती हूँ, प्लीज़। वो बार बार हाथ जोड़ के मेरे पास कि डॉक्टर साहब प्लीज़ मुझे ठीक कर दो। तो उनको I gave her one medicine, लेकिन उसको पंद्रह बीस दिन तक डिफरेंट पोटेंसीज में भी दी, लेकिन पंद्रह बीस दिन तक कोई फ़र्क नहीं पड़ा। Then I thought कि एक बार फिर से केस टेकिंग करती हूँ और देखती हूँ कि अब क्या निकलता है। तो उन्होंने उसमें फिर आगे कुछ नई चीज़ें बताई। उन्होंने बोला कि डॉक्टर साहब मेरा और मेरे हस्बैंड का रिलेशन इतना अच्छा था कि आप सोच नहीं सकते, हमारी कभी लड़ाई नहीं हुई थी, हम हमेशा एक दूसरे को रिस्पेक्ट देते थे, मैं तो कभी ऊंचा बोलती नहीं हुई, मैं तो किसी अपने घर में सर्वेंट के साथ ऊंचा नहीं बोलती। तो हमारा इतना अच्छा रिलेशन था और मैं चाहती हूँ कि दुनिया में लोग क्यों लड़ते हैं, क्यों लोगों का रिलेशन अच्छा नहीं होता। And I want to write a book on this. दिल करता है कि हर रिश्ता इतना पवित्र है, लाइक हस्बैंड वाइफ का रिलेशन, ब्रदर सिस्टर का रिलेशन, और सबका, कितने पवित्र ये रिश्ते हैं और लोग पता नहीं क्यों लड़ाइयाँ करते हैं। सो I want के मैं इन सब के ऊपर एक किताब लिखूं जिसमें लोगों को समझाऊं कि आप जब तक आपके पास ये रिश्ता है तब तक आप वैल्यू नहीं करते, लेकिन जब चला जाएगा ये रिश्ता तब आपको पता चलेगा कि कैसे बाद में उनके बर्दाश्त करना कितना मुश्किल होता है। तो उस दिन जब ये केस हिस्ट्री दे रहे थे तो देयर वाज वन डॉक्टर जो मेरे पास बैठे थे, एंड uh, उन इन्होंने जब भी जितनी बार भी मेरे पास आए, every time she introduced herself as the wife of very senior officer of colonel rank, and हमेशा तीन चार बार ऐसे हुआ कि जब भी मेरे पास कोई हुआ करता था, ये आते थे, तो इन्होंने अपनी इंट्रोडक्शन ऐसे देनी है।
तो उसके बाद फिर दोबारा से वही सब कुछ कि मैं ठीक होना चाहती हूँ, प्लीज़ मुझे ठीक करो, मैं ज़िंदगी जीना चाहती हूँ, I don't want to live life like this. और मैं चाहती हूँ कि मैं बच्चों में, बच्चों के साथ काम करूँ, घर में कुछ आ, काम करूँ, कोई इंटरेस्ट क्रिएट हो, ना मुझे नींद आती है, नींद की दवाइयाँ खाती हूँ तब जाके मुझे कहीं नींद आती है। सो, फिर दवाई दी सेकंड टाइम कोई और सिलेक्ट करके, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अब तीसरी बार जब मैंने उनकी केस हिस्ट्री ली तो Dr. Avtar Singh मेरे पास बैठे थे, तो अगेन उन्होंने वही किया कि अपनी इंट्रोडक्शन दी, लाइक कि मैं I am wife of so and so officer and मैं वो कर्नल रैंक के थे, ऐसे ऐसे मेरी प्रॉब्लम हुई। फिर से वही सारा कुछ शुरू कर दिया, फिर से वही सब कुछ कि मैं चाहती हूँ कि लोगों का रिलेशन बहुत अच्छा हो, लोग सब अच्छी तरह से रहें, कोई लड़ाई झगड़ा ना करे। I was thinking कि ये सब क्या हो सकता है। इस सब में से मैंने क्या निकाला कि इस लेडी के हस्बैंड की डेथ हो गई, वो अकेले हो गए और उनको लगने लगा कि मैं बिल्कुल अकेली हो गई हूँ। चाहे उनके घर में फैमिली में बाकी सारे लोग थे, लेकिन फिर भी उनको लगने लगा कि मैं अकेली हो गई हूँ। दूसरी बात, उन्होंने बार बार मेरे से हाथ जोड़ के कि डॉक्टर साहब प्लीज़ ठीक करो, प्लीज़ मुझे ठीक कर दो, I want to live life, मैं ज़िंदगी जीना चाहती हूँ, मैं ऐसे बीमारों की तरह रह के अब डेढ़ एक डेढ़ साल से मैं बीमारों की तरह रह रही हूँ, मैं ऐसे नहीं जीना चाहती, I want to live. दूसरी बात ये थी। और तीसरी बात ये थी कि उन्होंने बार बार ऐसी बातें की कि ऐसा होना चाहिए, लाइक आदर्शवादी बातें। तो मुझे एक समझ आई उस दिन एक बात की कि this was nothing but idealism, she was idealistic. I search rubric, then there were, I noticed that there are four medicines: Natrum mur, Ignatia, Causticum and Platina. She was nowhere near Platina. She was not at all egoistic, no haughtiness. She was very mild, soft spoken, बड़े आराम से, बड़े प्यार से बात करते थे, वेरी गुड लुकिंग और बहुत डिसेंट काइंड ऑफ लेडी। तो उसके साथ मैंने जो ये बनाया था कि क्या क्या हुआ। पहली बात, जो पहला रूब्रिक दिमाग में आया, ailment from death of loved ones, there are only 12 medicines in that. उसके बाद बात आई कि मैं अकेली रह गई हूँ, delusion alone she is in the world. तीसरी बात आइडियलिज्म।
उसके बाद चौथी बात, begging, shrieking aid for help calling, delirium help calling. Delirium कैसे कि एक ही रट लग जाती है, एक ही रट लग गई कि बस मुझे ठीक कर दो, मुझे ठीक कर दो, मेरी मदद करो, मुझे ठीक कर दो। सो, जब ये मैंने सारे रूब्रिक्स लैपटॉप में डाले तो the medicine came out was platina. तो मैंने, डॉक्टर साहब मेरे पास बैठे हुए थे, Dr. Avtar Singh, मैंने उनको कहा no, she can not be platina, platina is very haughty. जो हमें, हमने पढ़ा हुआ था, जो हमने उसका इमेज अपने दिमाग में प्लेटिना का बनाया हुआ था, तो मैंने कहा no, this is not platina. So but, uh, doctor साहब सेड कि नहीं, अगर प्लेटिना निकली है और कोई भी इसके आसपास दवाई नज़दीक नहीं है, you must give her platina. I thought okay, I gave her platina 30। And, uh, जब वो नेक्स्ट वीक मेरे पास आते हैं, उन्होंने बोला कि 1.5 साल से जितनी मैं परेशान थी, ये पहली बार हुआ कि मैंने बच्चों के लिए डाइनिंग टेबल सजाया, खाना बनाया। एक भी दिन मैंने, अ, जो मैं अंग्रेज़ी दवाइयाँ लेती थी फॉर, अ, एसिडिटी एंड फॉर नींद नहीं आती थी, depression की 5-6 मेरी मेडिसिन चलती थी, तो मैंने उनमें से एक भी मेडिसिन नहीं ली। और जो आपने एक डोज यहाँ पर ही दी थी, दी थी, उसी से ही मुझे फ़र्क पड़ना शुरू हो गया। मैंने सोचा कि बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है तो डेफिनेटली I will probe further. फिर मैंने सोचा कि वो हर बार आके अपनी इंट्रोडक्शन देते थे, व्हाट वाज दैट। उसमें हमारे तीन चार, अ, चीज़ें जो तीन चार रूब्रिक्स जो आते हैं, जैसे एक्सक्लूसिव टू, कि I am something special, exclusive to, जो मैंने, मैं पहले मिस कर रही थी, and there are only 3 medicines जिसमें प्लेटिना एक मेडिसिन है। सेम इसी के, इसी का एक और रूब्रिक है, importance feels his, pompous importance feels his, के I am some, someone very important, I am wife of so and so army officer who is of colonel rank. Every time she did this and, uh, ये शो करने के लिए कि मैं I am important, I am exclusive. अगर ये दोनों हम रूब्रिक्स भी देखें तो भी उसमें प्लेटिना दोनों में खड़ी है। फिर एक बात जो और मैंने उसमें नोट की वो ये थी कि जब भी कोई, अ, हमारी क्लास लगती थी वहाँ पे, जब भी कोई डॉक्टर आता था तो वो खड़े हो जाते थे इन रिस्पेक्ट।
दो तीन बार ये चीज़ मैंने उनमें नोटिस की। This is reverence for those around, इसमें भी प्लेटिना है। फिर जो मुझे मेरे दिमाग में आया कि इतना माइल्ड प्लेटिना, क्या प्लेटिना माइल्ड भी होता है? यस, माइल्डनेस रूब्रिक डाला तो उसमें भी प्लेटिना। इसके आगे फिर मैंने बहुत सारा आ, सारी की सारी जब मैंने दवाई पढ़ी तो कम से कम उनके हंड्रेड रूब्रिक्स ऐसे थे जिसमें प्लेटिना आई। तो this was a beautiful case of platina. उन्होंने एक और बात बताई कि पहले मैं अपने फ्रेंड्स के साथ इतना एंजॉय करती थी, कभी किसी किट्टी पार्टी में जाना, कभी कहीं जाना, तो जब से उनके हस्बैंड की डेथ हुई है तब से ये सब कुछ बंद हो गया है। तो कहीं भी वो क्राउड में जहाँ कोई पार्ट है या कोई भी जहाँ दस पंद्रह लोग हैं या गैदरिंग है वहाँ नहीं जा सकते थे। और ये भी प्लेटिना में ये वाले सिम्ट रूब्रिक्स भी हैं। और किसी से उनका बात करने का मन नहीं करता था, बात करते थे तो उनका दिल करता था बस चुप हो जाऊं, किसी से बात ना करूं। So this was a beautiful case of platina. उसके बाद उनको छः आठ महीने दवाई चली और हंड्रेड परसेंट ठीक हो गए। और ऐसे दोबारा कई बार वो मेरे पास आए, लेकिन उनको कभी भी ये depression वाली प्रॉब्लम नहीं हुई। अब हम दूसरे केस की बात करेंगे। This is a case of depression. और इसमें क्या था कि एक लेडी मेरे पास आई, अबाउट थर्टी इयर्स की उनकी एज थी, और वो मुझे कहते कि डॉक्टर साहब मैं बहुत परेशान हूँ, बहुत ज़्यादा तंग हूँ, मुझे depression हो गया है, मुझे नींद बिल्कुल नहीं आती और बिल्कुल घर का काम करने को मन नहीं करता, सारा दिन दिल करता है कि बस पड़ी रहूँ। तो मैंने पूछा कि इसके पीछे रीज़न क्या है? She said कि I know the reason, मेरे हस्बैंड ने ड्रग्स लेनी शुरू कर दी है और पिछले साल डेढ़ साल से ये बहुत ज़्यादा खाने पीने लग गए हैं और इस वजह से मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ और परेशान होने की वजह से मुझे कितनी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो मैं चाहती हूँ कि कोई ऐसी दवाई दो मैं ठीक हो जाऊँ और मेरे हस्बैंड ये ड्रग्स वगैरह लेना बंद कर दें। तो उसके बाद उन्होंने बताया कि मेरा बिल्कुल भी कुछ करने को मन नहीं करता, हमारे घर में बहुत सारे लोग हैं, जॉइंट फैमिली है और किसी चीज़ की कमी नहीं है, और मैं पहले मैं खुश होके हर काम करती थी, लेकिन अब जब से मुझे ये पता चला है कि ये ड्रग्स लेते हैं तो मेरा हर काम में से इंटरेस्ट ख़त्म हो गया है। और मुझे हर वक्त यही लगता है कि मेरे साथ ये गलत हुआ, ऐसा क्यों हुआ। तो मैंने कहा कि आप अपने हस्बैंड को किसी को बोलो कि इनको समझाएं या इनको कुछ काउंसलिंग करें या करवाएं कहीं से। तो she said कि हमारी तो लव मैरिज हुई थी, मैं तो अपने पेरेंट्स के पास भी नहीं जा सकती ये बताने के लिए, उन्होंने बोलना है कि तुमने ही सिलेक्ट किया है ना इसको। तो इसलिए मैं तो बहुत ज़्यादा इस बात से परेशान हूँ, बहुत तंग आ गई हूँ और मुझे लगता है कि ये सब कुछ जो गलत हो रहा है ये मेरे साथ हो रहा है। और जैसे घर में सब लोग रहते हैं, मैं पड़ी रहती हूँ, लेटी रहती हूँ, लेकिन जब मैं देखती हूँ अब बहुत ज़्यादा काम हो गया है तो फिर मैं थोड़ा उठती हूँ, उठ के कर लेती हूँ काम, लेकिन फिर भी मन नहीं करता काम करने को। और कभी-कभी तो बच्चों को बहुत मैं पिटाई कर देती हूँ इसी वजह से, इतना गुस्सा आता है, क्योंकि गुस्सा तो मुझे अपने ऊपर आया हुआ है, ना मुझे नींद आती है, ना मेरा कुछ काम करने को मन करता है, ना मेरा कहीं मन लगता है। अब तो मेरा दिल करता है कि जितना मैं परेशान हो गई हूँ इस परेशानी से, इस उदासी से, मेरा दिल करता है कि मैं तो मर ही जाऊँ। और सच मानो तो मैंने तो एक बार गोलियाँ भी कितनी सारी खा ली थी, लेकिन बच गई। So this is the case. इसमें क्या देखेंगे हम? सो, इसमें रूब्रिक्स क्या आएंगे, क्या स्टोरी बनी इसकी और क्या रूब्रिक्स आएंगे। The patient is under depression, तो सबसे पहला डिल्यूजन रॉन्ग सफर्ड, कि मेरे साथ ये जो हो रहा है ये सब गलत हो रहा है और गलत हुआ है। And injured being, delusion is being injured. दूसरी बात, ailments from anxiety. Husband drugs लेते हैं, उस वजह से टेंशन है, टें-, टेंशन की वजह से उनको ये नींद ना आने की प्रॉब्लम, इंसोम्निया हो गया। और फिर क्या करते हैं, जब बहुत गुस्सा आता है तो बच्चों की पिटाई कर देनी, बहुत ज़्यादा मार देना, रेज विद बीटिंग। सारा दिन दिल करता है कि बेड में पड़ी रहूं, और लेकिन जब देखती हूँ कि काम ज़्यादा बढ़ गया है, ज़्यादा काम पड़ा है, फिर मैं फटाफट उठती हूँ और उठ के काम करती हूँ। Bed desire to remain in and bed gets out of want to, दोनों आ जाएंगे, पड़े रहने वाला भी और दिल करता है कि फटाफट उठूँ और उठ के काम करूँ।
सो, जैसे मुझे लग रहा था कि इसमें इग्नेशिया आनी चाहिए, लैकेसिस आनी चाहिए, रॉन्ग सफर्ड, तो DEPRESSION है, लेकिन जैसे ही मैंने रेपर्टराइज किया तो Ignatia was nowhere in wrong suffered, ना ही इंजर्ड में है बल्कि रुइंड में है। लेकिन यहाँ पे उसने ऐसा एक बार भी नहीं बोला कि मैं आई हैव बीन रुइंड, बर्बाद हो गई हूँ, बल्कि उसने बोला कि उसके पास सब कुछ है, घर में सब कुछ है, फिर भी वो उसका मन नहीं लगता, फिर भी वो उदास है अपने हस्बैंड की वजह से। अगर हम लैकेसिस लेते हैं तो लैकेसिस रॉन्ग सफर्ड में है, लेकिन बेड डिज़ायर या सुसाइडल में कहीं भी नहीं है। अगर हम थीम लेते हैं तो उसमें अमोनियम सल्फ आती है थीम में, लेकिन उसने एक बार भी अपने हस्बैंड के खिलाफ कुछ भी नहीं बोला, एक बार भी कुछ ऐसे शब्द नहीं बोले कि मैं उन, उनसे, उन पे मुझे बहुत गुस्सा आता है, या मैं उनसे बहुत परेशान हूँ, या मैं उनसे आई हेट हिम, ऐसा उन्होंने एक बार भी नहीं बोला। तो अमोनियम सल्फ जो रिजेंटमेंट टू पार्टनर पे है वो दवाई भी यहाँ से निकल जाती है। रेपर्टराइज करने के बाद जब मेडिसिन देखी तो इट वाज हायोसेमस, और मेरे पास हायोसेमस 30 या 200 में नहीं थी, लेकिन I gave her hyoscyamus 1 M 1 dose. और जब वो एक महीने की दवाई लेके आए गए थे, क्योंकि वो बहुत दूर से आए थे, और एक महीने के बाद उनके घर वाले आए दवाई लेने के लिए कि उनकी मेडिसिन वही रिपीट कर दीजिए, क्योंकि जिस दिन उन्होंने दवाई ली थी उसी दिन से वो ठीक हो गए थे और अब उनको ज़्यादा कोई भी परेशानी नहीं है, नींद फर्स्ट क्लास आती है और जो उनके मन में टेंशन थी वो भी ठीक हो गई है। सो हायोसेमस ने इस DEPRESSION के पेशेंट में बहुत अच्छा काम किया।